Animal के लिए कल हैदराबाद में एक ग्रैंड इवेंट रखा गया। वहां पर Animal की पूरी स्टारकास्ट तो मौजूद रही ही, लेकिन साउथ इंडस्ट्री के भी नामी चेहरे, एक्टर्स, डायरेक्टर्स इस इवेंट का हिस्सा थे। ssrajamouli, जो इंडियन सिनेमा के बहुत बड़े डायरेक्टर है, जिन्होंने आरआरआर और बाहुबली जैसी फिल्में बनाई, वो भी वहां पर मौजूद रहे। ssrajamouli से जब ranbir kapoor मिले तो रणबीर ने ssrajamouli को पैर छूकर ग्रीट किया, उनका आशीर्वाद लिया। अक्सर जो भी बड़े होते हैं, एल्डर्स होते हैं, या जिन्हें हम लुकअप करते हैं, जिन्हें हम इंस्पिरेशन मानते हैं, उनके पैर छूकर ही हम वो बात बताते हैं। ये हमारे इंडियन कल्चर का हिस्सा है। लेकिन ranbir kapoor ने जब ssrajamouli के पैर छुए तो लोगों ने उन्हें ट्रोल कर दिया। लोग ये कहने लगे कि ranbir kapoor ssrajamouli के पैर नहीं छू रहा है, बल्कि अगली फिल्म की स्क्रिप्ट मांग रहा है। बॉलीवुड वाले पैसों के लिए, फिल्मों के लिए कुछ भी करेंगे। वहीं एक और ने कहा कि इसे movie चाहिए, इसीलिए ये ऐसा कर रहा है। वहीं कुछ लोगों ने रणबीर की वैल्यूज की तारीफ की और कहा कि इसे कहते हैं वैल्यूज और खानदानी लड़का, चाहे कितने ही बड़े स्टार क्यों ना हो, लेकिन वो अपनी वैल्यूज नहीं भूलते। कुछ इस तरीके से लोगों ने रणबीर के इस जेस्चर को पसंद भी किया है।